तो हैं स्वास्त मंत्री अनल विज ने वैक्सीन पर बोलते हुए कहा कि उन लोगों की सारवचिनिक जगों पर एंट्री बैन होगी जुनोंने वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगवाई होगी विजनिस साफ कहा कि ऐसे लोगों को किसी भी दफ्तर में, परिवन में या फिर मैरेज होम तक में एंट्वी नहीं दी जाएगी तो विदान सबा के शीद कालिंग सत्र का चोथा और आखरे दिन आज रहा हो और ऐसे में ओमिक्रोन को लेकर कोरोना को लेकर क्या तैयारी है सरकार की विपक्ष ने सवाल किया क्या ब्योरा है तैयारियों को लेकर सवाल किया तो ऐसे में स्वास्मंत्वियन विज ने बताया कि किस तरीके से क्या कुछ उनकी तैयार है सरकार के ताया और उन्होंने बताया कि जो दोनों डोस वैक्सीन के लेंगे उनको ही जो भीडबार वाले जगा होंगी वहाँ पर एंट्री मिलेगी चाहिए वो मैरिज हॉल हो या फिर दफ्तर हो या फिर परिवन हो इन तमाम जगों पर एंट्री बैंड की जाएगे उन लोगों की सारवजिनिक जगों पर एंट्री बैंड होकी जिनोंने वैक्सीन की दोनों डोस नहीं लगवाई है विजने स्ताफ कहा कि ऐसे लोगों को किसी भी दफ्तर में पारिवन में यहां तक की मैरिज होम तक में एंट्री नहीं दी जाएगी अगर कड़े कदम उठाने जा रही है एक कारिक के बाद जिसके दोनों इंजेक्शन नहीं लगे हुए होंगे उसको किसी मैरיצ हाल में किसी रेष्ट्रेंट में किसी होटल में किसी माल में किसी दफ्तर में किसी बैंक में जा और भी जहां जहां पर लोगों के जैदा होने की संभावना हो सकतरे अगर आप這樣的 में पढ़़ के सुना ह mismo लेकिन हम generally समझे कि जहाँ जहां पर है वहाँ पर जिसको second dose दोनों doze नहीं लगी हुई है बस में, गारी में जिसको दुनों doze नहीं लगी हुई है he will not be permitted to enter तो ये विदान सवा का शीद कालिन सत्र चोथे दिन हंगामेदार रहा